नमस्कार फोर साइट्स टीवी में आशुतोष आपका स्वागत करता हूँ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के घर एक नया महमान आया है ये गैस्ट कोई इनसान नहीं बलकि मासूम सा बच्छा यानि गाएं का बच्चा है 14 सितंबर को प्यम मोदी ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिये दी कि उनके घर एक नया महमान आया है जिसका उन्होंने नामकरण भी किया है आईए जानते हैं इस नन्ने महमान के बारे में जिसका नामकरण भी हो चुका है प्यम मोदी सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं वो जो भी करते हैं वो तेजी से उनके फॉलोवर समित देश भर में फैल जाता है उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर पोस्ट कर ये जानकारी दी है कि उनके घर में एक नन्ना मैमान आया है और इस मैमान का नामकरण भी किया गया है वीडियो और तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि मोदी इस गाय के बच्चे को कितना प्यार दुलार कर रहे हैं वहीं इसकी तारीफ करते ठक नहीं रहे हैं PM मोदी ने कहा, हमारे शास्त्रों में कहा गया, गाव है सर्व सुख प्रदाह, लोक कल्यान मार्क पर प्रधान मंत्री आवास परिवार में एक नए सदस्य का शुब आगमन हुआ है। मंदीर में दीब जोती को माला पहनाते हैं और उसको अपनी गोद में बिठा कर दुलार करते हैं। दीब जोती भी PM के इतने करीब है जैसे वर्षों से परिचे हो। PM मोदी उसे PM आवास के गार्डर में घुमाते हुए भी नजर आए। ये पहला मौका नहीं है जब PM मोदी का गोप्रेम सब के सामने आया। इससे पहले 2023 में वरंगल शहर के भद्रकाली मंदीर में भी PM मोदी को गोसेवा करते हुई देखा गया था।